हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir electronic यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों हमारे पास एक मेल्टॉन कंपनी का होम थिएटर आया है बनने के लिए। तो सबसे पहले हम आपको इस होम थिएटर में सप्लाई देकर और दिखाते हैं कि इसमें दिक्कत क्या है। तो देखिए दोस्तों, हमने इसमें सप्लाई दे दिया है और इसमें केवल वॉल्यूम के चारों तरफ जो मेरा एल ई डी लगा हुआ रहता है वह उसमें लाइट जल रहा है। और यहाँ पर देखिए यू एस बी कार्ड रहता है, इस कार्ड में सप्लाई नहीं आ रहा है और यह बज भी नहीं रहा है, किसी प्रकार का कोई साउंड इसमें नहीं है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इसको खोलेंगे और देखेंगे कि आखिर जो हमारा यू एस बी कार्ड में सप्लाई क्यों नहीं आ रहा है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखे को टच कर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए दोस्तों। और ऐसे टेक्निकल वीडियो आप हमेशा देखते रहेंगे। इसको पीछे से खोल लेंगे और खोल खोलते हैं और तब देखेंगे कि इसमें दिक्कत क्या है, इस किट में क्या दिक्कत आया है। ठीक है, तो दोस्तों हमने इसका सारा नट खोल दिया है। अब देख लीजिए हम इसको बाहर निकालते हैं और यह देखिए इसका किट है और इसमें जो आईसी लगे हुए हैं, यह आईसी तीनों आईसी यह टी डी ए बीस तीस नंबर का आईसी है दोस्तों। और इसमें जो है मेरा यूएसबी कार्ड में सप्लाई मेरा नहीं जा रहा है। तो यूएसबी यूएसबी कार्ड में सप्लाई मेरा यहाँ से जाता है। यहाँ देखिए एक ट्रांजिस्टर मोस्फेट कहिए या ट्रांजिस्टर कहिए, यहाँ लगे हुए रहते हैं और इसका नंबर आपको बताते हैं। तो दोस्तों इसका नंबर है अठहत्तर जीरो पाँच और इसी से पाँच वोल्ट की सप्लाई यूएसबी कार्ड को जाता है। तो सबसे पहले हम इस सप्लाई को चेक कर लेंगे कि यह यह सप्लाई जो है मेरा यूएसबी कार्ड को जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो देखिए ये लाल और काला जो दो तार है, इसी से सप्लाई यूएसबी कार्ड को जाता है। तो ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले मीटर से यही चेक कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक देखिए, बिना वीडियो को भगाए हुए, तभी आप पूर्ण रूप से समझ पाएंगे। तो यह देखिए हम इसको डीसी मोड में बीस के रेंज में सेट कर दिए हैं क्योंकि हमको पाँच वोल्ट की सप्लाई चेक करना है। अब चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें सप्लाई दे दिए हैं और ये देखिए हमारा, देखिए यहाँ लाइट जल रहा है, सप्लाई भी आ गया है। अब चलिए इस किट में हम पाँच वोल्ट की सप्लाई को चेक कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमारा पाँच वोल्ट की सप्लाई देखिए इसी से आउट होगा, तभी यूएसबी कार्ड मेरा ऑन चालू होगा।
तो दोस्तों मेरा इसी से सप्लाई पाँच वोल्ट की सप्लाई मेरा आउट हो रहा है, ठीक है। आउट सप्लाई तो आउट दे रहा है, लेकिन फिर भी जो है मेरा यूएसबी कार्ड नहीं काम कर रहा है, ठीक है। यूएसबी कार्ड में सप्लाई नहीं आ रहा है। और देख लेते हैं इसमें बारह वोल्ट की सप्लाई, तो ये देखिए यहाँ पर सोलह वोल्ट, ये तो न्यूट्रल ग्राउंड होता है और इससे पाँच वोल्ट की सप्लाई दोस्तों जा रहा है। तो यह तो मेरा सही है, यहाँ पर मेरा किसी प्रकार का कोई दिक्कत अभी नहीं हमको दिखा रहा है, सप्लाई भी अंदर जा रहा है। तो चलिए इस लाल और काला तार में हम सप्लाई यूएसबी कार्ड को चेक कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको कस देते हैं, हल्का एक एक दो नट फंसा देते हैं और उसके बाद हम आगे चेक करेंगे उस साइड खोल कर कि आखिर उसमें जो है मेरा सप्लाई क्यों नहीं पहुंच रहा है, वह क्यों नहीं चालू हो रहा है। तो चलिए दोस्तों ये देख लीजिए। तो हम सबसे पहले इसका सप्लाई जो है बंद करते हैं और इसके बाद इसको आगे से खोल लेते हैं। इसको उसका के खोलने वाला होगा तो हम खोल के आपको दिखाते हैं। दोस्तों ये देखिए हमने इसको उसका कर खोल लिए हैं, ठीक है। और हमारा जो सप्लाई है वह देखिए यहाँ कीट से सप्लाई आ रहा है, यह देखिए लाल और यह काला तार है, तो इसी पर मेरा सप्लाई आ रहा है पाँच वोल्ट की। और सबसे पहले इसको हटा लेते हैं और ये देखिए इसी से सप्लाई यूएसबी में कार्ड को जा रहा है। यूएसबी यह मदरबोर्ड है, मदर कार्ड है, क्योंकि यह यहीं से यह सारा सिस्टम इसका ऑन होता है। तो इसमें सप्लाई मेरा नहीं जा रहा है। इस पर यहाँ पर एक डिस्प्ले लगा हुआ है, इस डिस्प्ले में मेरा लाइट नहीं जल रहा है, तो यानी सप्लाई नहीं जा रहा है। तो अब हम सबसे पहले दोस्तों आप देख लीजिए कि हम इसको यहाँ पर सप्लाई चेक करा देते हैं, ठीक है। तो चलिए सप्लाई देते हैं। ये देखिए दोस्तों जैसे ही हमने सप्लाई देखी, ये यहाँ पर देखिए यह हरा लाइट जल गया है। अब पाँच वोल्ट की सप्लाई जो है दोस्तों चेक कर लीजिए, देखिए यहाँ पर ये देखिए हमारा पाँच वोल्ट की सप्लाई आ रहा है, ठीक है। और अब हम इस किट को खोल के चेक कर लेंगे और यहाँ पर मेरा सप्लाई जो है इनपुट हो रहा है, तो यह सप्लाई यहाँ पर जा रहा है कि नहीं यह देख लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको बंद करते हैं और इस किट को मदरबोर्ड को खोल लेते हैं। यूएसबी यह कार्ड है, ठीक है, और आपको खोल के अच्छी तरह दिखाते भी हैं। तो देखिए दोस्तों ये देखिए यहाँ पर डिस्प्ले है, इसमें जो है सप्लाई देने के बाद लाइट नहीं जल रहा है। तो अब हम सप्लाई देकर और इस पॉइंट पर देखेंगे पाँच वोल्ट की सप्लाई मेरा आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए इसको हम ऑन कर दिए। अब हम पाँच वोल्ट की सप्लाई दोस्तों यहाँ पर चेक कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा पाँच वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर चेक करने के बाद यहाँ सप्लाई इसमें आ रहा है, लेकिन फिर भी यह चालू नहीं हो रहा है। तो हमारा खराबी यह यूएसबी कार्ड में है। तो एक दूसरा हम यूएसबी कार्ड लगा के आपको दिखा देते हैं। तो देखिए दोस्तों यह दूसरा यूएसबी कार्ड है ठीक है। यहाँ पर यह पाँच वोल्ट की सप्लाई दिया जाएगा। तो चलिए इस यह पिन को हम निकाल लेते हैं और सबसे पहले हम यहाँ पर सप्लाई देते हैं और चेक कर लेते हैं कि इसमें लाइट आज जलता है कि नहीं, ठीक है। वह तो डिस्प्ले नहीं जल रहा था, इसमें देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इसमें मेरा डिस्प्ले जल गया, ठीक है। यानी यह मदरबोर्ड जो है यू एस बी कार्ड मेरा सही है और यह जो पुराना वाला इसमें लगा हुआ था यह ख़राब है। तो हम करेंगे यह कि इस मदरबोर्ड को हम निकाल लेंगे और इस मदरबोर्ड को हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। और यह पूरी तरह दोस्तों चालू हो जाएगा। इसका सारा पिन वगैरह हम सेट कर देते हैं और सारा पिन चेक कर लेते हैं दोस्तों। और यह जो पिन है दोस्तों, यह पिन मेरा यहाँ पर लगेगा, क्योंकि इसी से यह कार्ड यहाँ से यही पिन से जब मेरा U S B memory card लगेगा, कनेक्ट होगा। यहाँ पर देखिए इसका प्रिंट दिए हुए है और इसमें मेमोरी कार्ड कार्ड रीडर में लगाकर और खोसाएगा, ठीक है, लगेगा, तब यह मेमोरी कार्ड मेरा काम करेगा। और यह ब्लूटूथ डिवाइस है दोस्तों, यहाँ हिलाने डुलाने से कुछ तार मेरा टूट गया है, तो सबसे पहले हम इसको सोल्डिंग कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों हमने इस तार को सोल्डिंग कर दिए हैं। अब इस सारे पिन को हम निकाल कर और इसमें बैठा देते हैं और बैठाने के बाद आपको अच्छी तरह दिखाएंगे, ठीक है। तो सारा पिन इसमें से कोड निकाल लेते हैं। और ये देखिए यहाँ पर अंटीना का तार लगा हुआ है एरियल का, इससे ए, हमारा एफ एम बजता है, ठीक है। तो और इस यू एस बी कार्ड में दोस्तों अंटीना का तार यहाँ पर सोल्डिंग करने का दिया है। यह देखिए ए एन टी लिखे हुए है, यह अंटीना है दोस्तों। यह बहुत छोटा लिखे हुए है इसलिए आपको साफ नज़र नहीं आएगा। तो आप यू एस बी कार्ड जब लीजिएगा तो आप देख लीजिएगा, उसमें सब कुछ लिखा हुआ रहता है। तो इस इस तार को दोस्तों हम यहाँ पर सोल्ड कर देंगे क्योंकि यह अंटीना का तार है। यह तो मेरा हो गया। और ये सारे पिन को अब निकाल लेते हैं और इस पिन को अब हम इसमें बैठा देंगे, ठीक है। ये कार्ड को हटा दिए और ये देखिए ये वाला जो पिन है मेरा यहाँ पर लगेगा, तीन घाट के दिए हुए है, और यह वाला नीचे लगेगा। तो सबसे पहले बैठा के देख लेते हैं। यहाँ बैठाने में थोड़ा सा हमको दिक्कत हो रहा है क्योंकि तार छोटा पड़ रहा है, तो हम तार को जोड़ कर बड़ा कर लेंगे, उसके बाद इसको अच्छी तरह खोस के फिक्स करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों हम सब कुछ कर लेते हैं, उसके बाद आपको लास्ट में दिखा देंगे यह कैसे कैसे हमने तार जोड़कर खोसा है, ठीक है। देखिए दोस्तों हमने इसमें सारा तार वगैरह जोड़ दिए हैं। यार देखिए हम टेपिंग लगाकर तार बड़ा कर कर के जोड़ दिए हैं। और यहाँ देखिए ये लेंस है जो रिमोट काम करता है, इसका भी तार हम जोड़े हैं और जोड़ कर बड़ा करके इसको अच्छी तरह इसमें कस दिए हैं। और ये पुराना वाला है जो मेरा ख़राब था। अब चलिए हम इसमें सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि इसमें सप्लाई आया कि नहीं। तो देखिए मेरा यहाँ पर लाइट जल गया। अब आगे से देख लीजिए दोस्तों, ये देखिए हमारा इसमें यूएसबी कार्ड में मेरा सप्लाई आ गया है, ठीक है। तो अब हम एक स्पीकर लगाएंगे और इसमें बजा कर चेक कर लेंगे, ठीक है, कि यह अब स्पीकर से आवाज़ आता है कि नहीं। तो सबसे पहले हम इसको थोड़ा बैठा देते हैं और बैठाने के बाद इसको देख लेंगे, ठीक है। चलिए हम स्पीकर लगाते हैं और उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों हम एक स्पीकर भी ले लिए हैं। अब चलिए इसमें हम पीछे से इसको लगाते हैं और ये देखिए यह स्पीकर जो है दोस्तों मेरा चालू है, ठीक है। और इसको अब हम एक इसमें मेमोरी कार्ड लगाते हैं और चेक कर लेते हैं कि यह बजता है कि नहीं। तो ये देखिए हमारे पास यूएसबी कार्ड भी है, मेमोरी कार्ड, इसको लगा लेते हैं।
Play by U S B drive.
देखिए दोस्तों यह पूरी तरह ठीक है, यह ठीक हो गया। अब यह चालू भी दोस्तों हो गया है और यह बजना शुरू हो गया है, देखिए। तो ठीक है दोस्तों, यह पूरी तरह मेरा बन गया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।